इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपने july 2023 सेशन में किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन लिया है तो आप अपना स्टडी मटेरियल यानी कि किताबें ऑनलाइन डाउनलोड कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, जब आप IGNOU में एडमिशन लेते हैं तो आपको एडमिशन का एक एप्लीकेशन फॉर्म दिया जाता है, जिस पर आपका जो सब्जेक्ट रहता है, जो भी प्रोग्राम रहता है, उसका सब्जेक्ट कोड लिखा हुआ रहता है कि आपके पास कितने सब्जेक्ट्स अवेलेबल है। तो आप जितने भी सब्जेक्ट का स्टडी मटेरियल डाउनलोड करना चाहते हैं, जिस भी सब्जेक्ट का, पहले आप यहाँ एडमिशन के एप्लीकेशन फॉर्म पर देख लीजिए। इसे देखने के बाद जो IGNOU का स्टडी मटेरियल है यानी कि किताबें है, इसे आप PDF फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी दो जगह से। एक है मोबाइल एप्लीकेशन जिसका नाम है IGNOU ई कंटेंट, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको ये जो एप्लीकेशन है अपने मोबाइल में इंस्टॉल करना होगा और यहाँ से आप किताबों को डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको किताबों को डाउनलोड करने में प्रॉब्लम हो सकता है और शायद सभी सब्जेक्ट का स्टडी मटेरियल ना मिले। लेकिन जो दूसरा वेबसाइट है जिसका नाम है e Gyan Kosh dot A C dot in, यहाँ पर तकरीबन आपको सभी सब्जेक्ट का जो स्टडी मटेरियल है वो मिल जाएगा। इसके अलावा क्या है कि IGNOU का जो स्टडी मटेरियल है यानी कि जो किताबें है ये PDF फॉर्मेट में तो आप डाउनलोड कर ही सकते हैं। साथ ही में जो आपका हार्ड फॉर्मेट में किताबें होता है यानी कि जो असली वाला किताबें होता है जो कि आपको प्रिंटेड फॉर्मेट में दिया जाता है, ये बाय पोस्ट आपके घर पर भेज दिया जाता है। जो भी IGNOU में आपका रजिस्टर एड्रेस रहता है उसी पर सेंड किया जाता है। इसके अलावा अगर आपने PDF फॉर्मेट का बुक सेलेक्ट किया है तो ऐसे में आपको स्टडी मटेरियल PDF फॉर्मेट का यहाँ से डाउनलोड करना होगा। अब देखते हैं कि यहाँ से आप किताबों को कैसे डाउनलोड करेंगे। जैसे कि यहाँ पर आपका जो भी सब्जेक्ट है, जिस भी सब्जेक्ट का आपको किताबें डाउनलोड करना है, ये सब्जेक्ट कोड आप देख लीजिए, इसे आप कॉपी भी कर सकते हैं। जैसे कि मुझे बी ई वी ए ई एक सौ इक्यासी ये जो सब्जेक्ट है इसका PDF फॉर्मेट का बुक डाउनलोड करना है तो ये सब्जेक्ट कोड मैंने कॉपी कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक सर्च का ऑप्शन मिल रहा होगा। यहाँ पर जिस भी सब्जेक्ट का आपको स्टडी मटेरियल डाउनलोड करना है वो कोड आप इस तरीके से लिखेंगे और यहाँ सर्च पर क्लिक करेंगे। अगर PDF फॉर्मेट का बुक अवेलेबल होगा ये सब्जेक्ट का तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। जैसे कि ये सब्जेक्ट का अवेलेबल है इंग्लिश मीडियम का और हिंदी मीडियम का, जिस भी मीडियम का आपको डाउनलोड करना है बस आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, फिर आप नीचे करेंगे तो ये आपको ब्लॉक वाइज दिखाए जाते हैं। जिस भी ब्लॉक का आपको डाउनलोड करना है ब्लॉक पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे कि मुझे फर्स्ट ब्लॉक का करना है, उसके बाद फिर यहाँ पर आपको जो किताबें हैं वो आपको चैप्टर वाइज दिखाए जाते हैं। जैसे कि मुझे यहाँ पर पहला चैप्टर डाउनलोड करना है तो यहाँ पर ब्लॉक वन लिखा है तो हम इस पर क्लिक करते हैं। फिर आप क्या करेंगे, नीचे करेंगे तो यहाँ पर देखिए PDF फाइल का जो साइज है बताया गया है कितना है और यहाँ पर आपको मिल जाएगा PDF फॉर्मेट। यहाँ आपको व्यू एंड ओपन पर क्लिक करना होगा तो जो आपका स्टडी मटेरियल है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये डाउनलोड हो रहा है। इसे हम डाउनलोड होने देते हैं, उसके बाद फिर हम इसे ओपन करेंगे।
जैसे कि ये डाउनलोड हो चुका है, इस पर हम क्लिक करते हैं तो ये इस तरीके से ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस भी सब्जेक्ट का हमने PDF फॉर्मेट का बुक डाउनलोड किया है वो यहाँ पर ओपन होकर के आ चुका है। इसमें टोटल जो है तिरसठ पेज है और यहाँ पर आपको पूरा डिटेल में चैप्टर के बारे में बताया गया है। जैसे कि ब्लॉक वन हो गया तो इसमें आपका टोटल कितना चैप्टर है वो यहाँ पर बता दिया गया। उसके बाद आप नीचे करेंगे तो जो पूरा स्टडी मटेरियल यानी कि जो किताबें है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इसे आप आसानी से पढ़ सकते हैं और आप अपना एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं, अपने स्टडी को कंटिन्यू रख सकते हैं। जो IGNOU का ओरिजिनल स्टडी मटेरियल रहता है उसी का यहाँ पर आपको PDF फॉर्मेट में जो किताबें है वो दिया जाता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं सेम टू सेम IGNOU का स्टडी मटेरियल है और यहाँ पर बैकग्राउंड में देखेंगे तो IGNOU का आपको लोगो भी मिल जाएगा। ऐसे ही अगर आपका कोई और सब्जेक्ट है, जैसे कि ये सब्जेक्ट है बी एच डी एल एक सौ छत्तीस, यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर आपको सब्जेक्ट कोड डालना है, सर्च पर क्लिक करना है तो जो स्टडी मटेरियल है अगर होगा तो आपको मिल जाएगा। जैसे कि ये हिंदी का सिलेबस है तो यहाँ पर ये आ चुका है, यहाँ से आप इसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने में कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगा। इस पर क्लिक करते रहेंगे और जो स्टडी मटेरियल यहाँ व्यू एंड ओपन पर क्लिक करेंगे, डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और इसे आप फिर आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक नीचे दिया हुआ है। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।